जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। महाराष्ट्र की सियासत की जब भी बात होती है तो उसमें ब्रांड ठाकरे का जिक्र ज़रूर होता है। ब्रांड ठाकरे, जिसको कि बाला साहब ठाकरे ने बनाया था। ये एक ऐसा ब्रांड था जिसमें कि हिंदुत्ववादी सब चीज़ें थी, मराठी मानुस के बारे में सब अच्छी अच्छी बातें थीं, लेकिन ये कभी भी राजनीति में मुख्य तौर पर इन्वॉल्व नहीं हुए। बाला साहब ठाकरे का कहना था कि हम सत्ता के लिए नहीं बल्कि सत्ता ही हमारे लिए बनी है। तो उनके इस कथन से ही उनका जो एटीट्यूड था सरकार, सरकार को लेकर या सत्ता को लेकर, वो साफ तौर पर दिखाई देता था। ऐसे केसेस में ज़्यादातर देखा जाता है कि जो उत्तराधिकारी होता है उसके कंधों के ऊपर पूरा भार आ जाता है। लेकिन बाला साहब ठाकरे का सही उत्तराधिकारी कौन होगा, इस बात में कई लोग कुछ कुछ बातें बोल चुके हैं, कई सारी बातें बोल चुके हैं। मतलब सबसे पहले राज ठाकरे और uddhav thackeray के नाम के ऊपर बहस होती रही कि भाई आखिर सही उत्तराधिकारी कौन होगा। लेकिन बाद में जब uddhav thackeray के हाथ में कमान आई और बाकी सारी चीज़ें हुई, वो सब अब अतीत में जा चुका है। लेकिन अब एक बार फिर से शिंदे गुट के अलग हो जाने के बाद से शिवसेना के ऊपर टूट की तलवार लटक चुकी है और आदित्य ठाकरे की तरफ सब लोग देख रहे हैं कि क्या ये पार्टी को संभाल पाएंगे। महाराष्ट्र की राजनीति में महाविकास अघाड़ी सरकार के दौरान जिन तीन नेताओं ने अपनी अलग अलग जगह बनाई थी, शिवसेना प्रवक्ता संजय राउत भी उनमें से एक हैं। ऐसे ही एनसीपी प्रवक्ता नवाब मलिक को भी काफ़ी मुखर देखा जाता है और प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष नाना पटोले का तो कहना ही क्या। गठबंधन सरकार तो अभी अभी गिरी है, नाना पटोले तो काफ़ी पहले ही राहुल गांधी को समझा रहे थे कि ये सरकार गिरने के बाद होने वाले चुनाव में वो कांग्रेस की सरकार बना लेंगे। राहुल गांधी की नाना पटोले को पसंद करने की तमाम वजहों में से एक ये भी है। संजय राउत को मनी लॉन्ड्रिंग केस में प्रवर्तन निदेशालय के सामने पेश होना था, हुए भी। करीब दस घंटे की पूछताछ के बाद बाहर निकले तो एक नया रहस्य उद्घाटन किया। संजय राउत के मुताबिक उनको भी गुवाहाटी होटल का ऑफर मिला था। संजय राउत का कहना है कि मेरे ऊपर भी प्रेशर है, लेकिन मैं डरता नहीं हूँ। मुझे भी गुवाहाटी जाने का ऑफर मिला था, लेकिन मैं बाला साहब ठाकरे का सैनिक हूँ, मैं वहाँ नहीं गया। जब सच्चाई आपके पक्ष में है तो फिर डरना कैसा। हो सकता है नई व्यवस्था में संजय राउत कोई राजनीतिक समीकरण देख और महसूस कर रहे हों, लेकिन बहाने से वो ये भी बता रहे हैं कि गुवाहाटी न जाने के कारण उनको ईडी की पूछताछ का सामना करना पड़ा है। और समझने वाली बात यह है कि गुवाहाटी जाने वाले सभी ईडी के प्रेशर में ही डरे हुए हैं। शिवसेना सांसद संजय राउत पर कई तरह की जिम्मेदारियां हैं। ईडी की पेशी जैसे निजी कामकाज और शिवसेना की बातें मीडिया और सोशल मीडिया के जरिए लोगों के सामने रखने के अलावा संजय राउत को सामना भी निकालना होता है। सामना शिवसेना का मुखपत्र है। संजय राउत ही सामना की संपादकीय जिम्मेदारी भी संभालते हैं। अपनी बात के बाद सामना के जरिए संजय राउत ने uddhav thackeray के दिन में दिए गए बयान को भी अपने तरीके से आगे बढ़ाया। बीजेपी नेता अमित शाह और devendra fadnavis को लेकर uddhav thackeray के बयान को संजय राउत ने अपने तरीके से आगे बढ़ाया है और बात को दमदार बनाने के लिए पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी की कविता के साथ उसको पेश किया। सामना में याद दिलाने की कोशिश करी गई है कि बीजेपी नेता devendra fadnavis ने मन बड़ा करके मुख्यमंत्री पद के बजाय डिप्टी सीएम का पद स्वीकार किया है। आगे लिखा है, करार के अनुसार दिए गए वचन का पालन करने का बड़ा मन बीजेपी ने ढाई साल पहले ही दिखाया होता तो बचाव के नाम पर बड़े मन की ढाल सामने लाने की नौबत पार्टी पर नहीं आई होती।
uddhav thackeray का भी कहना है कि ढाई साल बाद आज मुख्यमंत्री बीजेपी का होता, ना कि शिवसेना के एक बागी नेता को आगे करना पड़ता। devendra fadnavis को डिप्टी सीएम की कुर्सी पर बैठने को मजबूर होना पड़ता। बीजेपी को नसीहत देने के लिए वाजपेयी की एक कविता भी शेयर करी गई। छोटे मन से कोई बड़ा नहीं होता, टूटे मन से कोई खड़ा नहीं होता। पूरी कविता का प्रसंग अलग है, लेकिन यहाँ पर तो बस इतना ही प्रासंगिक है और ये सच भी है। जिन हालात में devendra fadnavis सरकार में शामिल हुए हैं, बीजेपी के लिए मिशन पूरा करना आसान भी नहीं लगता। ये भी मानकर चलना होगा कि uddhav thackeray अब इतना ही कर सकते हैं कि वो अपनी पारी पूरी तरह खेल चुके हैं और सेहत भी ऐसी दुरुस्त नहीं है कि आगे की लड़ाई धारा के खिलाफ चल सकें और लड़ सकें, वो भी eknath shinde से इतना बड़ा झटका खाने के बाद। ताउम्र uddhav thackeray पूर्व मुख्यमंत्री ही कहलाएंगे। ढाई साल की ही जिद थी, पूरी भी कर ली, सेहत भी तो अब साथ नहीं दे रही होगी। अपनी सफाई में uddhav thackeray ने ऐसा संकेत भी दिया था, ये बताते हुए कि किन हालात में वो सरकारी कामकाज निपटा रहे हैं। 2012 में uddhav thackeray का ऑपरेशन हुआ था और स्टेंट डले थे और कुछ ही दिन पहले उनके स्पाइन की सर्जरी हुई थी। ऐसी हालत में बहुत सक्रिय होना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो जाता है, लिहाजा अब सारा दारोमदार आदित्य ठाकरे पर आ चुका है। वैसे भी uddhav thackeray के बराबर ढाई साल का प्रशासनिक अनुभव तो उनका भी माना ही जाएगा और जिस तरीके से बातें निकल कर आ रही हैं, सरकारी कामकाज में भी मौजूदगी भी आदित्य ठाकरे के मुख्यमंत्री से कम नहीं महसूस की जाती थी। भले ही उनकी मां रश्मि ठाकरे को अनऑफिशियल सीएम तक कहा जाता था, वैसे भी आखिरी दौर में बागी विधायकों को उनकी पत्नियों के जरिए मनाने की कोशिश तो रश्मि ठाकरे ने ही करी थी। जाहिर सी बात है, कुल मिलाकर फाइनल टेक यही है कि शिवसेना के साथ अब वो कुछ भी हो सकता है या संभव है जिसके लिए वो जिम्मेदार है। आदित्य ठाकरे के हाथों में काफ़ी कुछ चीज़ें हैं, लेकिन वो पता नहीं संभाल पाते हैं कि नहीं। लेकिन अब आदित्य ठाकरे पर बहुत कुछ निर्भर करता है कि वो अपने दादा बाला साहब ठाकरे की विरासत को अपने पिता uddhav thackeray से कितना आगे ले जाते हैं। आदित्य ठाकरे को ये मालूम होगा कि शिवसेना के लिए राहत और बचाव के काम में बहुत ज़्यादा विकल्प बचे भी नहीं हैं। अब शिंदे की अगर हम बात करें तो uddhav thackeray ने शिवसेना के सांसदों की एक जुलाई की शाम को एक मीटिंग बुलाई थी। विधायकों की बगावत के बाद ये मीटिंग वैसे तो सांसदों का मन टटोलने के लिए बुलाई गई लगती है, लेकिन इसके बाद eknath shinde गुट और uddhav thackeray के बीच सुलह कराने की कोशिशें भी समझी जा रही हैं। मीटिंग में शिवसेना के एक सीनियर नेता की तरफ से ऐसी सलाह की भी चर्चा करी गई, लेकिन उस पर uddhav thackeray का क्या रिएक्शन रहा ये साफ नहीं हो पाया। सुलह की पेशकश शिवसेना सांसदों के एक गुट की तरफ से ही हुई है। विधायकों की बगावत या सांसदों पर असर पड़ना तो स्वाभाविक है, खासकर तब जब एक सांसद श्रीकांत शिंदे मुख्यमंत्री eknath shinde के बेटे हों। मीटिंग से एक बात तो साफ हो गई कि सांसदों पर uddhav thackeray की पकड़ विधायकों के मुकाबले बेहतर है, क्योंकि मीटिंग में शिवसेना के तीन सांसदों में से सिर्फ तीन ही नहीं पहुंचे थे। ये बात अलग है कि बीजेपी दर्जन भर सांसदों के संपर्क में होने का दावा कर रही है। शिवसेना के जो तीन सांसद uddhav thackeray की बैठक से दूर रहे, उनमें श्रीकांत शिंदे के अलावा भावना गवली और राजन विचारे भी शामिल हैं। यवतमाल से पांचवी बार सांसद बनी भावना गवली को ईडी की रडार पर बताया जा रहा है। ठाणे से सांसद राजन विचारे आनंद दिघे को मानने वाले हैं, जाहिर है eknath shinde की तरफ ही होंगे। सुलह की बात वैसे भी बहुत बुरी नहीं है, लेकिन ये सब जो भी चीज़ें चल रही हैं इसमें कहीं ना कहीं आप मानो या ना मानो ईडी का बहुत बड़ा रोल यहाँ पर दिखाई दे रहा है और इसीलिए लोग लगातार ये आरोप भी लगा रहे हैं कि भाई ये सब कुछ ईडी के कहने पर ही चल रहा है और कहीं ना कहीं उसका डर भी लोगों को दिखाया जा रहा है। मेरे स्टूडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।